हेलो बच्चों, क्या हाल चाल तुम सबके? अरे कैसा रहा, सब बढ़िया चल रहा है, मजा में लाइफ चल रही है कि नहीं चल रही है भाई? अच्छा, मजे की बात क्या है कि कल मम्मी जो थी मेरी बहुत टाइम बाद चॉकलेट लेके आई मेरे लिए, ठीक है, जो कि मेरी सिस्टर ने खा ली। और ऐसा नहीं कि थोड़ी बहुत चॉकलेट खाई, बहुत ज्यादा चॉकलेट खा ली, यानी मेरे लिए उस बड़ी सी चॉकलेट में से एक छोटा सा पार्ट बचा। अब तुम बताओ ये इंसाफ है कि भैया बहुत बड़ा ना इंसाफी है? जल्दी से आ जाओ, जनता किधर हो सारे जुनून वाले प्यारे प्यारे बच्चों, आ जाओ कमेंट सेक्शन में फटाफट से, इंतजार कर रहा हूं तुम्हारा। तो ये भाई बताओ तुम, इंसाफ है कि ना इंसाफी है? या मेरे हिसाब से तो बहुत ज्यादा ना इंसाफी है, बोले तो इक्वालिटी बिल्कुल नहीं है। फिर मेरे को बहुत स्ट्रगल मारना पड़ा है ना, बात करनी पड़ेगी मम्मी यार ये तो गलत बात है, है ना, ऐसे थोड़ी होता है। तो स्ट्रगल करने के बाद अकॉर्डिंग टू होम कॉन्स्टिट्यूशन मेरे को एक चॉकलेट और दी गई कॉम्पनसेटरी फॉर्म में। तो हालांकि मेरे स्ट्रगल ने तो बहुत सारी मेरे लिए कह सकते हैं क्या, मेरे स्ट्रगल ने मेरे लिए एक तरीके से ये जो चॉकलेट थी वो जीत ली, लेकिन ऐसी बहुत सारी चॉकलेट्स यानी कि ऐसे बहुत सारे अधिकार, बहुत सारे राइट्स हमारे बहुत सारे लोगों को भारत के अंदर या वर्ल्ड के अंदर बच्चे कई बार नहीं मिल पाते। और आज हम बात करने वाले हैं मेरी एक सस्ती एंट्री के साथ किस बारे में, इक्वालिटी और उसके लिए किए जाने वाले स्ट्रगल्स के बारे में, यानी struggles for equality. इक्वालिटी का मतलब यानी कि सब कुछ एकदम बराबर होने का, कोई ऊपर नहीं, कोई ज्यादा नहीं, कोई कम नहीं, कोई बड़ा नहीं, कोई छोटा नहीं, राइट। भारत जैसे देश की अगर आप बात करते हैं, ठीक है, तो अगर हम बात करें तो बच्चे इंडिया जाना जाता है विश्व में अपने डेमोक्रेटिक सेटअप के लिए, यानी डेमोक्रेसी के लिए। अब अगर डेमोक्रेसी की अगर आप बात करेंगे तो डेमोक्रेसी कहती है कि भैया किसी में ना करो भेदभाव, खा लो वड़ा पाव, ठीक है, यानी खा के वड़ा पाव, ना करो किसी में भेदभाव। कुल मिला के बात ऐसी है कि हम जितने भी लोग इस देश के अंदर रहते हैं वो सारे के सारे इक्वल हैं, चाहे वो किसी भी जेंडर के हों, चाहे वो मेल हो, चाहे वो फीमेल हो, चाहे वो गोरे हो, चाहे वो काले हो, चाहे वो मिडिल कम्प्लेक्शन हो, चाहे वो इंटेलिजेंट हो, चाहे वो बुद्धू हो, चाहे वो गरीब हो, चाहे वो अमीर हो, एम्प्लॉयड हो, अनएम्प्लॉयड हो, कैसा भी हो भाई, किस भी कास्ट का हो, किसी भी रिलीजन का हो, लेकिन आपको इन ग्राउंड्स के बेसिस पे भेदभाव करने की परमिशन नहीं है, राइट। लेकिन देखो क्या है कि बच्चे सारी बातें सुनने में बड़ी अच्छी लगती हैं, लेकिन जब आप बात करते हो इन सारी बातों के रिगार्डिंग, जब आप बात करते हैं कि क्या रियलिटी में प्रैक्टिकल सेंस में ये चीजें अप्लाई होती हैं, तो इसका जवाब हमें मिलता है एक ना के फॉर्म में। उसका रीजन है, देखिए संविधान में सारी इक्वालिटी की बातें लिख दी गई, संविधान में बता दिया गया भारतीय कॉन्स्टिट्यूशन में कि आपको इस तरीके से करना है। बट जब आप ग्राउंड रियलिटी की बात करते हैं, प्रैक्टिस करना, फॉलो करना, चीजों को मानना, वो सब डिपेंड करता है हमारे एज एन इंडिविजुअल सिटीजन के ऊपर, राइट। अब फॉर एग्जाम्पल कॉन्स्टिट्यूशन में, भारत के संविधान में अनटचेबिलिटी एक बहुत बड़ा सिन है। सिन के अंदर सेंस एक बहुत बड़ा क्राइम है, ठीक है। अनटचेबिलिटी एक बहुत बड़ा क्राइम भी है, सिन भी है, मतलब गलत भी है करना, और साथ ही साथ एक क्राइम भी है, मतलब जिसकी पेनाल्टी आपको मिल सकती है। लेकिन इतनी सब चीजें होने के बाद भी बहुत सारी जगह ऐसी है जहां पे आज भी अनटचेबिलिटी बच्चों लोग प्रैक्टिस करते हैं, ठीक है। आज भी भारत में कास्ट के बाहर शादी करना बहुत अच्छा नहीं माना जाता। हम इतना आगे बढ़ चुके हैं लेकिन फिर भी इंटर कास्ट मैरिजेस इंडिया के अंदर बहुत पॉजिटिवली नहीं देखी जाती, यानी हम अपने कास्ट बैरियर्स को भी अभी तोड़ नहीं पा रहे हैं, हम डिस्क्रिमिनेशन कर रहे हैं। या इंटर कास्ट मैरिजेस हो भी जाती हैं तो उनमें बहुत ज्यादा लोग उसको बहुत पॉजिटिवली व्यू नहीं करते, कई बार रिस्पेक्ट भी नहीं करते। तो बच्चे ऐसे बहुत सारी चीजें हैं जो कहीं ना कहीं इक्वल नहीं है, और इन्हीं इक्वालिटी बेसिस को बनाने के लिए, इन्हीं चीजों को इक्वल करने के लिए, लागू करने के लिए बहुत जरूरी है किसी ना किसी प्रकार का स्ट्रगल। तो आज बच्चों हम दो से तीन चीजों की बात करेंगे, ठीक है। हम लोग बात करेंगे कि क्या मेजर फैक्टर्स हैं जो कि इनइक्वालिटी कॉज करते हैं, हम बात करेंगे ऑर्गेनाइजेशन की, तवा मत्स्य संघ की, और साथ ही साथ हम बात करेंगे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की जो कि अपने आप में एक लिविंग डॉक्यूमेंट है, राइट। चलिए तो एक काम करते हैं, पढ़-, पलटते हैं भाई हमारे आज के पन्नों को, और आज के पन्नों को पलटते हुए आगे बढ़ते हैं। तो we'll talk about inequality factors, struggles क्या है इक्वालिटी के, तवा मत्स्य संघ क्या है, और आपका कॉन्स्टिट्यूशन एक लिविंग डॉक्यूमेंट कैसे है, ठीक है। चलिए तो अगर मैं बात करूं बच्चे, सबसे पहला रीजन, सबसे पहला रीजन इनइक्वालिटी का वो है गरीबी यानी कि poverty and the lack of resources. अब देखिए क्या होता है बच्चे, अब आप सोच रहे हो सर इनइक्वालिटी गरीबी से कैसे आती है, ठीक है, बहुत सिंपल। देखो बच्चे, जब आपके पास पॉवर्टी है, यानी कि अगर आप गरीब हैं, आपके पास पैसे नहीं हैं, तो बहुत सिंपल सी बात है, आपके पास एक अच्छी एजुकेशन नहीं आ सकती, है ना। बिकॉज एक अच्छी एजुकेशन के लिए क्या जरूरी है, आपके पास थोड़े ठीक ठाक पैसे होने चाहिए जिससे आप एक अच्छे स्कूल में जा सकें, पढ़ाई कर सकें, फीस दे सकें, बुक्स खरीद सकें, यूनिफॉर्म खरीद सकें। इन सब चीजों के लिए क्या आता है, पैसे लगते हैं। जब अगर पॉवर्टी होगी तो लैक ऑफ गुड एजुकेशन, बहुत सिंपल सी बात है बच्चों, एजुकेशन होगी तो नहीं होगी तो आपको अच्छा जॉब नहीं मिलेगा, अच्छा जॉब नहीं मिलेगा तो आपको अच्छी इनकम नहीं मिलेगी, अच्छी इनकम नहीं होगी बच्चों तो बेसिक जरूरतें आप नहीं पूरी कर पाओगे।
है ना, पुअर हेल्थ केयर भी होगा आपका। तो अल्टीमेटली बच्चे सारी चीजें आपस में लिंक्ड है, ठीक है। बहुत सिंपल है कि अगर आप गरीब हैं, आपके पास पॉवर्टी है, आपके पास ठीक ठाक पैसे नहीं है, अच्छी एजुकेशन करना, गेन करना आपके बस की बात नहीं होगी, ठीक है। अच्छी एजुकेशन नहीं गेन कर पाएंगे तो आगे चल के अच्छा जॉब नहीं मिलेगा आपको, अच्छा जॉब नहीं होगा तो अच्छी इनकम नहीं होगी, अच्छी इनकम नहीं होगी तो भाई बेसिक जरूरतें आप पूरी नहीं कर पाओगे। फूड हो गया, आपकी हेल्थ केयर हो गई, एक अच्छा घर हो गया रहने के लिए, तो ये सारी जरूरतों को आप पूरी नहीं कर पाओगे। तो एज अ रिजल्ट आप ये कह सकते हैं कि समाज में बच्चे आप कहीं कहार पीछे रह जाएंगे, या फिर आप कह सकते हैं कि रिसोर्सेज आपको इक्वली अवेलेबल नहीं होंगे, है ना। अब फॉर एग्जाम्पल एक शॉपिंग मॉल कंसिडर कर लेते हैं यहाँ पे कि कैसे आप लैक ऑफ कह सकते हो ना कि एक्सेस यहाँ पे आपको नहीं मिल पा रहा है। एक शॉपिंग मॉल की बात करते हैं, शॉपिंग मॉल में कोई किसी को मना नहीं करता है एंट्री करने से, बहुत वैलिड फैक्ट है, ठीक है, सब कोई जा सकता है। वहां पे गार्ड आपसे पूछता नहीं कि आपके पास पॉकेट में पैसे हैं तब आपको एंट्री दूंगा, ऐसा नहीं होता, सब लोग जाते हैं। अच्छी बात है, इक्वालिटी दिख रही है हमको यहाँ पे, लेकिन क्या सब लोग वहां से खरीद के खा पाते हैं, क्या वहां से खरीद के कपड़े पहन पाते हैं, क्या वहां पे जाके गेम्स खेल पाते हैं या मूवीज देख पाते हैं? तो आंसर इज नो। जिसके पास पैसा है वो कर पाएगा, जिसके पास नहीं है वो नहीं कर पाएगा। तो फॉर एग्जाम्पल एक ऐसा पर्सन शॉपिंग मॉल जाता है जिसकी इनकम बहुत ज्यादा नहीं है, ऐसे घूमने लेके जाता है अपने बच्चों को, उसके बच्चों के मन में भी एस्पिरेशंस है, लेकिन दिक्कत क्या है कि बच्चे वो वहां पे इक्वली हर एक फैसिलिटी को उसको एक्सेस नहीं कर पाएगा क्योंकि उसके पास पैसे नहीं है, ठीक है, ना कपड़े खरीदने के पैसे हैं वहां पे, ना कुछ खाने के पैसे हैं, ना बच्चे को पॉपकॉर्न दिलाने के पैसे हैं। तो जाएगा, बच्चे को थोड़ा बहुत घुमाएगा और वहां से चला आएगा। तो बच्चे कहीं ना कहीं पावर्टी, गरीबी एक बहुत बड़ा रीजन है जिसके चलते लोग जो है ना कई बार इक्वल इक्वालिटी में नहीं आ पाते, कई बार इक्वल चीज तरीके से चीजों को एक्सेस नहीं कर पाते, राइट। दूसरा बड़ा रीजन है बच्चों यहाँ पे discrimination on the basis of person religion, caste and sex, ठीक है। यहाँ पे बेसिक सी बात है, that means your gender, okay, तो मेल या फीमेल, मेल या फिर फीमेल, ठीक है। एंड इसके अलावा अगर हम बात करें बच्चों तो इसका बड़ा अच्छा एग्जाम्पल है आपका दलित कम्युनिटी। तो अगर आप दलित कम्युनिटी को देखें बच्चे, तो अगर आप दलित का मतलब होता है दबाया हुआ या फिर ऑप्रेस्ड, ठीक है। तो अगर आप ध्यान से देखें तो बच्चे दलित कम्युनिटी एक ऐसी कम्युनिटी थी जिसको कई सालों से, कई जमानों से, कई सेंचुरीज अगो से कहीं ना कहीं ऑप्रेस किया जा रहा था, दबाया जा रहा था, ठीक है। जब हमारे समाज के अंदर वर्ण आश्रम शुरू हुआ, बेसिकली जब हमारे सिस्टम, हमारे समाज के अंदर, सोसाइटी के अंदर वर्ण सिस्टम स्टार्ट हुआ, राइट, जहां पे आपने लोगों को स्किल्स के बेसिस पे डिवाइड किया, नंबर वन, वो बुरा नहीं था, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। बट जब वो रिजिड होता गया, है ना, खासकर ऐसे लोग जो कि जिनका काम था शहर की साफ सफाई मेंटेन करना, शूद्र अति शूद्र लोग, उनके काम, जबकि उनका काम इतना बड़ा है यार, वो शहर की साफ सफाई मेंटेन कर रहे हैं, अगर वो काम नहीं करेंगे अपना तो आप सोचो आप शहर में चल भी नहीं पाओगे।
ठीक है, लेकिन उनके काम को लोग बड़ी हेट वाली भावना से, हेट वाली फीलिंग से देखने लगे, ठीक है। वो माना जाने लगा कि यार ये लोग अनटचेबल्स हैं, बिल्कुल बेकार है, इनको बिल्कुल भी किसी पब्लिक प्लेस में अलाउ नहीं करना चाहिए। एज ए रिजल्ट एक कम्युनिटी कास्ट की वजह से उन लोगों को ना प्रॉपर एजुकेशन मिला, ना प्रॉपर सोसाइटी के बेनिफिट्स मिले। एज अ रिजल्ट वो पिछड़ते चले गए समाज में। जब बाकी बच्चे ग्रो कर रहे हैं, स्कूल जा रहे हैं, पढ़ रहे हैं, अच्छा कुछ कर रहे हैं लाइफ के अंदर, वो उनके बेचारे बच्चे जो दलित कम्युनिटी के बच्चे वो आगे नहीं बढ़ पा रहे, है ना। तो हालांकि बच्चे जब स्ट्रगल किया, खासकर डॉक्टर बी आर अंबेडकर की अगर हम बात करें तो उनका स्ट्रगल बच्चे हर कोई जानता है, हर कोई रिकग्नाइज करता है वर्ल्ड के अंदर कि कितना ज्यादा स्ट्रगल किया है उन्होंने दलित्स के लिए, और उनको एक पॉलिटिकल राइट, एक अधिकार, संवैधानिक अधिकार दिलाने में बहुत बड़ा रोल निभाया है, है ना। तो एज ए रिजल्ट भारी भारत के अंदर रिजर्वेशन पॉलिसी आई, शेड्यूल कास्ट कहा गया, हमने जो दलित कम्युनिटीज थी उनको प्रॉपर लिस्ट किया कॉन्स्टिट्यूशन में कि ये वाली कम्युनिटीज को हम सर्टेन रिजर्वेशन देंगे एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस के अंदर और भी कई सारे गवर्नमेंट संस्थानों में, जिससे भाई एक इक्वल अपॉर्चुनिटी मिल सके, एक लेवल प्लेइंग फील्ड मिल सके, इनको एक चांस मिल सके कि भाई ये भी आकर के अपना टैलेंट दिखा पाएं और समाज में आगे बढ़ पाएं, है कि नहीं। तो बच्चे बहुत जरूरी। तो कई बार अगर आप देखें तो भाई भारत के अंदर जेंडर बेसिस पे भी कई बार बायसिंग होती है, ठीक है। जेंडर बेसिस का मतलब अगर आज भी आप फीमेल और male education ratio literacy rates को कंपेयर करेंगे तो मेल लिटरेसी रेट कंपैरेटिवली ज्यादा है फीमेल के कंपैरिजन में। उसका एक बहुत बेसिक सा रीजन मैं आपको बताता हूं बच्चों। हालांकि हम बहुत आगे बढ़ चुके हैं, जिन जमाने में हम बढ़ चुके हैं बहुत आगे, लेकिन सोच हमारी अभी भी बढ़ नहीं पाई है, हमारी सोच अभी भी बढ़ नहीं पाई। इसका एक बहुत ही सिंपल सा एग्जाम्पल मैं आपको देता हूं, ठीक है। आप कभी भी एक हाउस होल्ड के अंदर एक मेल और फीमेल के वर्किंग आवर्स को कंपेयर करिए, ठीक है। दो दो लोग हैं, एक लड़का जॉब कर रहा है और एक लड़की जॉब कर रही है। लड़के को देर हो जा रही है आने में, लड़का आ रहा है दो बजे रात के, ढाई बजे रात के ऑफिस से वापस, ठीक है। लड़की भी आ रही है डेढ़ बजे वापस, दो बजे वापस रात के। बट सोसाइटी का जो नजरिया है देखने का वो बहुत अलग है। लड़के के पर्सपेक्टिव में लड़का बड़ा हार्ड वर्किंग है, बहुत काम करता है, देर रात तक ऑफिस से आता है, ठीक है। लड़की के पर्सपेक्टिव में यही चीज चेंज हो जाती है, लड़की ऐसा क्या करती है जो इतनी देर रात ऑफिस से आती है। नॉर्मल सा क्वेश्चन मार्क है। सोसाइटी तरह तरह की बातें बनाना शुरू कर देती है। दैट्स अ जेंडर बायसिंग। और ऐसा नहीं कह रहा हूं कि सिर्फ मेल बनाते हैं, नहीं, जो आंटीज होती हैं ना, सो कॉल्ड आंटीज आपके आस पड़ोस वाली, वो सबसे पहले होती हैं। मतलब being of the same gender multiple बातें होती हैं उनके लिए करने के लिए। अरे पता है तुमको डेढ़ बजे रात में आई थी सुषमा, ठीक है, या दो बजे आई थी। तो बच्चे वर्ल्ड चेंज हो रहा है, आप जनरली मेट्रो सिटीज में जाएंगे आपको इस तरह की गॉसिप्स कम मिलेंगी, बट अभी भी बहुत सारे ऐसे शहर हैं जो कंपैरेटिवली स्मॉलर टाउन एरियाज हैं जहां पे अभी भी इस तरह की गॉसिप्स काफी प्रेवलेंट है, ठीक है। या कह लीजिए कि हम कई बार एजुकेशन को फॉर फीमेल सपोर्ट नहीं करते। आप मेल और गर्ल चाइल्ड और एक मेल चाइल्ड के एजुकेशन की बात करिए तो बहुत सारे पेरेंट्स आज भी प्रेफर करते हैं अपने बच्चे को, अपने लड़के को ज्यादा हायर एजुकेशन प्रोवाइड करना। उसका सिंपल सा रीजन है क्योंकि वो मानते हैं भाई, उनका मतलब मानना है कि लड़का अगर जबरदस्त वाली एजुकेशन लेके आएगा तो मतलब वो बहुत वैल्यूएबल बन जाएगा, अगले बार उसके बाद वो बहुत अच्छे पैसे कमाएगा और हमारा देखभाल करेगा। Why not the girl child? आप सेम एक्सपेक्टेशन एक बच्ची से क्यों नहीं रखते? मैं ये नहीं कह रहा हूं कि सारे पेरेंट्स ऐसे हैं, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि सारा सोसाइटी ऐसा नहीं, we are talking about the selected people, right? बहुत सारे सिलेक्टेड लोग ऐसे हैं जो आज भी ये मानते हैं कि यार इन्वेस्ट करना लड़के के एजुकेशन में ज्यादा बेनिफिशियल है, क्योंकि लड़की की एक दिन शादी करनी है, that's a social obligation, social duty. लड़की एक दिन शादी करनी है, उसके शादी में भी पैसे इन्वेस्ट करने हैं, शादी में पैसे लगाने हैं, तो अगर एजुकेशन में भी लगा देंगे और शादी में लगा देंगे तो रहेगा क्या? तो इस प्रकार से बच्चे कहीं ना कहीं ना वो इक्वालिटी बीच में नहीं आ पाती। लड़कियों को अपना टाइप, अपना प्रोफेशन चूज करने में काफी फाइट मारना पड़ता है। आप प्रोफेशन छोड़ दीजिए बच्चे, एक कॉलेज ट्रिप जा रही हो, परमिशन मांगने में भी बहुत फाइट मारना पड़ता है। ये आज की भी हार्श रियलिटी है। Again I am not saying to all the households, मैं सबकी बातें नहीं कर रहा हूं यहाँ पे, मैं सिलेक्टेड फ्यू की बात कर रहा हूं कि मम्मी कॉलेज ट्रिप जा रही है, आपसे दस सवाल होंगे, एक क्वेश्चनर हो जाएगा, केबीसी खेल लिया जाएगा, और उस केबीसी में अगर आप जीत गई तो बेटा फिर आपको कॉलेज ट्रिप रिवॉर्ड में मिलेगा। तो इस तरीके की चीजें बच्चे आज भी भारतीय सोसाइटी में एग्जिस्ट करती हैं, ठीक है। It's very bad to say this, unfortunate to say this, but yes they do exist, right. तो कहीं ना कहीं आपके जेंडर के बेसिस पे, आपके रिलीजन के बेसिस पे, आपके कास्ट के बेसिस पे भी भेदभाव किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे भी इक्वालिटी लाने का बहुत जरूरत है। हालांकि बहुत सारे ऐसे, मतलब आप मान लीजिए बहुत सारे ऐसे एक्ट हैं, बहुत सारे ऐसे लॉज हैं जो कि इस बात को कहते हैं कि यार मेन एंड फीमेल में इक्वालिटी होनी चाहिए। जैसे मिनिमम वेजेस एक्ट की बात करता हूं, मिनिमम वेजेस एक्ट कहता है कि अगर मेन और फीमेल, मेन और विमेन सेम काम कर रहे हैं तो दोनों की सैलरी भी सेम होनी चाहिए। बट क्या प्रैक्टिकल टर्म्स में बात सच है? नहीं है। आप बॉलीवुड का एग्जाम्पल देख लीजिए, बॉलीवुड में हाईएस्ट पेइंग एक्ट्रेस का एक बार सैलरी गूगल करिएगा और हाईएस्ट पेड एक्टर का सैलरी गूगल करिएगा, बच्चे दोनों में आपको बहुत बड़ा डिफरेंस दिख जाएगा, ठीक है। तो I am talking about industries जो कि वेल कल्चर्ड है या कह सकते हो वेल, uh, कह सकते हैं एस्टैब्लिश्ड इंडस्ट्रीज है, that is how it goes. And यही नहीं बच्चे, आप वर्ल्ड के अंदर जितनी फीमेल सीईओज हैं, जितने मेल सीईओज हैं, बड़े बड़े प्रोफाइल्स पे जो लोग बैठे हैं उनकी एक बार गूगल मारिएगा सैलरी, आपको बहुत सारे ऐसे केसेस मिलेंगे जहां पे male salary comparatively same profile के लिए, सेम पोस्ट के लिए फीमेल से ज्यादा है। तो ये सारी चीजें सिर्फ भारतीय सोसाइटी में नहीं बल्कि वर्ल्ड की बहुत सारी सोसाइटीज में एग्जिस्ट भी करती हैं। अच्छा, फीमेल इक्वालिटी की अगर हम बात करते हैं तो कभी आप स्कैंडिनेवियन कंट्री से एग्जांपल लीजिए, आप कभी नॉर्वे की बात करिए, स्विट्जरलैंड की बात करिए, स्वीडन की बात करिए, फिनलैंड की बात करिए, तो बच्चे वहां पे विमेन इक्वालिटी पे काफी जोर डाला जाता है, मतलब बहुत ज्यादा जोर, मतलब आपको मजा आ जाएगा वहां के रूल्स सुन करके, है ना। मतलब विमेन इक्वालिटी पे इतना ज्यादा ध्यान दिया जाता है, विमेन्स को काफी रिस्पेक्टफुली देखा जाता है, उनके लिए रूल्स काफी बढ़िया है। तो बच्चे ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं जहां पे आपको दोनों ही चीजें देखने को मिलेंगी, इक्वालिटी के कुछ बेहतरीन एग्जाम्पल्स और इनइक्वालिटी के भी कुछ एग्जाम्पल्स, ठीक है। चले, so let's talk about what are the struggles for equality. Now भारत में बहुत सारे ऐसे स्ट्रगल्स हुए हैं, बहुत सारे ऐसे लोग हुए हैं, ऐसे ऑर्गेनाइजेशंस हुए हैं जिन्होंने मल्टीपल चीजों के लिए लड़ाइयां लड़ी है, मल्टीपल चीजों के लिए फाइट लड़ी है, राइट। कुछ फेमस स्ट्रगल्स की अगर हम बात करें, women's movement to raise issues of equality, ठीक है। कुछ फेमस स्ट्रगल्स की अगर हम बात करते हैं तो आपका विमेंस मूवमेंट हुआ, महिलाओं द्वारा आंदोलन, बहुत सारे आंदोलन हुए हैं बच्चों इक्वालिटी को लेकर के, इक्वल वेजेस को लेकर के, ठीक है। तवा मत्स्य संघ का आंदोलन है जिसके बारे में हम पढ़ेंगे आज, तवा मत्स्य संघ के बारे में बच्चे हम लोग पढ़ेंगे आज, ठीक है। अपार्ट फ्रॉम दैट बहुत सारे ऐसे हैं, बीड़ी वर्कर्स जो हैं आपके, फिशरमैन हैं, लेबर्स हैं, इन सब ने अपने अपने अलग अलग चीजों के लिए भाई हमारे आंदोलन किए हैं, ठीक है। वैसे बहुत सारे मल्टीपल चीजें हैं बच्चे जिसके लिए इन्होंने आंदोलन किए हैं, जिसके लिए इन्होंने स्ट्रगल्स किए हैं, और कहीं ना कहीं बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जिसके लिए भी आज भी फाइट कर रहे हैं, आज भी लड़ रहे हैं अपने अपने तरीकों से। हर एक के लड़ने का तरीका, हर एक के प्रॉब्लम को प्रेजेंट करने का तरीका बिल्कुल अलग होता है, है कि नहीं? चले आज एक बड़ा खूबसूरत सा एग्जाम्पल है हमारे पास, तवा मत्स्य संघ का, तवा मत्स्य संघ, ठीक है। तो ये एक ऐसा एग्जाम्पल है जहां पे एक डेवलपमेंटल एक्टिविटी के चलते जो लोकल पॉपुलेशन है उसको अपना घर छोड़ना पड़ता है, डिस्प्लेस होना पड़ता है, ठीक है। अब इसको आप रिलेट कर सकते हैं, बिल्कुल मान लीजिए कि आपके घर के पास फ्लाईओवर बन रहा है और आपका घर उस फ्लाईओवर के बीच में आ रहा है, ठीक है। तो सरकार आपसे कहेगी कि कुछ कॉम्पनसेशन ले लीजिए और अपना घर हमको दे दीजिए, क्योंकि भाई सरकार को तो घर तोड़ना है, आपका फ्लाईओवर निकालना है ऊपर से। तो इस तरीके की चीजें बच्चों कई बार होती हैं, लेकिन इस केस में आप बेनिफिट इस बात का है कि आपको कॉम्पनसेशन, आपका हर्जाना दे दिया जा रहा है। लेकिन जब आप डैम्स बनाने की बात करते हैं, डैम्स के बारे में आपने सुना होगा, है ना, बांध जिसको कहते हो हिंदी में। तो बेटा जब डैम्स बनते हैं ना, खासकर बड़े डैम्स बनते हैं, तो उसमें बहुत सारी जमीन रिक्वायर होती है, बहुत सारी जमीन रिक्वायर होती है। अब वो जमीन कहां से आएगी? आसपास के जंगलों को काट के, आसपास के जंगलों को क्लियर करके, और वहां पे जो रहने वाले लोग होते हैं उन बेचारों को अपने घरों को छोड़ना पड़ता है। अब सरकार, मजे की बात तो ये है कि उनको प्रॉमिस करती है कि हम आपको बेहतर जगह पे रिलोकेट कर देंगे, लेकिन वही है ना कि यार कस्में वादे निभाएंगे हम, और एक बार बोला है तो पता नहीं दोबारा कब आएंगे हम, ठीक है। तो कुल मिला के बात यह है कि कस्में और वादे तो हो जाते हैं, लेकिन उन वादों को निभाना सरकारें भूल जाती हैं, है ना। और उसके बाद सफर करते हैं हमारे वहां के लोकल लोग। अच्छा, डैम क्या होता है, एक बहुत सिंपल सा तरीका मैं आपको बताता हूँ। कभी इसको एक्सपीरियंस करना हो, कुछ मत करना, ऐसा पानी का बॉटल लेना ऐसी जगह पे जहाँ मम्मी पिटाई ना करे तुम्हारी, ठीक है। पानी का बॉटल लेना, उसका ऐसा पानी डालना, उसको ट्राई करना रोकने का, बेटा पानी रुकेगा नहीं, ठीक है। पहली चीज, पानी अपना रास्ता चेंज करेगा, इधर उधर से मूव करेगा। अब सोचो तुम नदी के बीच में एक बैरियर बना रहे हो उसके पानी को कंट्रोल करने के लिए, रोकने के लिए, तो बेटा क्या होगा, नदी अपना रास्ता बदलेगी। भाई नदी रुकेगी तो नहीं, नदी झुकेगी तो नहीं, नदी पुष्पा है भाई, अपना पुष्पा भाव है नदी। तो नदी क्या करेगी, उसके पानी को जितना हम कंट्रोल कर पाएंगे उतना कर लेंगे, बाकी नदी का पानी धीरे धीरे अपना कोर्स चेंज करेगा। एज ए रिजल्ट जो निचले हाइट पे एरियाज हैं, जो नीचे की, जो काफी नीचे लेवल पे एरियाज हैं बच्चे, वो क्या होंगे, डूब जाएँगे। जब पानी इधर उधर फैलेगा तो क्या होगा, बहुत सारी सिंपल सी बात है, वो एरियाज क्या होंगे बेटा, डूब जाएँगे। तो ऐसे बहुत सारे ऐसे गाँव हैं जो कि डिस्ट्रॉय हो जाते हैं जब एक डैम बनता है। टिहरी, उत्तराखंड में जो टिहरी डैम है उसका बहुत खूबसूरत एग्जाम्पल है कि करीब, अ, बहुत सारे ऐसे गाँव थे जो पानी में सबमर्ज हो गए थे जब ये डैम बना है, ठीक है। तो ऐसी बच्चे तवा मत्स्य संघ की हम लोग बात करते हैं कि क्या था ये। तो जब डैम्स बिल्ड किए जाते हैं, forest declared, areas declared sanctuaries for animals, thousands of peoples are displaced, ठीक है। Construction of dams displaces people, right, and they're forced to go to new areas, start new lives elsewhere, ठीक है। उनकी मजबूरी है, सरकार आपसे एरिया ले रही है, सरकार के पास राइट्स हैं, आपको कहीं और जाना पड़ेगा। Now most of these people are poor, very very simple, है ना। Most of these people are poor, बेचारे गरीब लोग होते हैं। अब कैसे अपनी जिंदगी स्टार्ट करेंगे? शहरों में भी बच्चे अर्बन एरियाज में जो बस्तियाँ होती हैं, जनरली स्लम एरियाज, छोटे एरियाज जहाँ पे लोग छोटे छोटे झोपड़ियाँ बना के रहते हैं, तो ऐसी जो बस्तियाँ होती हैं बच्चे, where poor people live are often uprooted, कहीं भी उसको उखाड़ दिया जाता है। अब सरकार को एक शॉपिंग मॉल बनाना है, कॉम्प्लेक्स बनाना है, बस्तियाँ सारी बस्तियों में बुलडोजर चला दिया, बस्तियों को उखाड़ दिया। अब बेचारे क्या करेंगे, किसी और जगह जाके उनको रहना पड़ेगा। Some of them are relocated to areas outside city. Their work as well as their children's schooling is severely disrupted because of the distance. ठीक है, अर्बन एरियाज में जो बस्ती ड्वेलर्स हैं डिस्प्लेस होते हैं जब वो बच्चों settle at the outskirts of city, outskirts मतलब शहर के बाहरी इलाके। एज ए रिजल्ट जिनके बच्चे स्कूल जा रहे होते हैं उनकी स्कूलिंग खराब हो जाती है बिकॉज इतना डिस्टेंस बढ़ जाता है बच्चों, राइट। तो बहुत बार क्या होता है कि अर्बन एरियाज में भी ये जो पूरा हमारे प्यारे मतलब <laughs> छोटे छोटे प्यारे प्यारे बच्चे होते हैं, इनकी स्कूलिंग खराब होती है क्योंकि जब इनके घर डिस्प्लेस हो जाते हैं कोई डेवलपमेंट प्रोजेक्ट के चलते, तो जनरली ऐसा होता है कि गाँव के मतलब शहरों के थोड़ा बाहर वाले हिस्सों में सरकार टेम्परेरी इनके जो है सेटलमेंट्स बना देती है। बट वहाँ से अगर कोई बच्चा स्कूल जा रहा है जो कि इसके पुराने लोकेशन के पास है, तो स्कूल जाना काफ़ी डिफिकल्ट हो जाता है, राइट, क्योंकि बिकॉज ऑफ डिस्टेंस बढ़ जाता है। तो ऐसे केसेस में इनकी बेचारों की स्कूलिंग छूट जाती है।
बहुत सारे और नुकसान होते हैं, देखते हैं भाई वन बाय वन क्या क्या नुकसान होते हैं। चलिए, तो ऐसी बात आती है भाई तवा मत्स्य संघ की, कि तवा मत्स्य संघ क्या है, ठीक है। तो ये तो अभी हमने देखा कि अगर कोई डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट होता है तो उसके चलते क्या क्या रेपरकशंस हो सकते हैं, क्या क्या उसके कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं, कि किस तरीके से लोगों को अपना ओरिजिनल घर छोड़ना पड़ता है, अपने एरियाज को जहां वो रहते हैं उसको लीव करना पड़ता है, राइट। चलिए, तवा मत्स्य संघ क्या है भाई? मत्स्य का मतलब होता है मछली, यानी कि फिश, ठीक है। ए फिश, तुम बाहर आओ फिश, तो फिश फिश यानी मछली। कोई बच्चा खाता है इधर फिश? देखो अपन तो नहीं खाते, अपन है एकदम शुद्ध शाकाहारी इंसान। अगर कोई बच्चा फिश वगैरह खाता है तो मतलब कोई दिक्कत नहीं, मस्त एंजॉय करो भाई, तुम्हारी मर्जी, चिल मारो, अच्छा लगता है खाओ, क्या टेंशन है, है ना। तो जो तवा मत्स्य संघ है दैट्स अ फेडरेशन, ये ग्रुप है फिश वर्कर्स कोऑपरेटिव्स का, ठीक है। कोऑपरेटिव क्या होती है बच्चों? एक ऐसी संस्था, एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन जहां पे लोग अपने पैसे या अपने रिसोर्सेज मिलाते हैं, मिल करके कोई काम करते हैं और जो भी उनको प्रॉफिट होता है, जो भी उनको फायदा या नुकसान होता है वो आपस में बांट लेते हैं, ठीक है। सो ये जो तावा मत्स्य संघ है ये ऐसे ही कोऑपरेटिव्स का एक बड़ा ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, that are fighting for rights of displaced forest dwellers of Satpura forest in Madhya Pradesh. तो मध्य प्रदेश के अंदर जो सतपुरा के जंगल पड़ते हैं, सतपुरा पहाड़ियों के आसपास, वहां के बेचारे जो रहने वाले लोग थे, जो फॉरेस्ट ड्वेलर्स थे, उनको अपनी जगह से हटा दिया गया है सरकार द्वारा बिकॉज ऑफ डेवलपमेंट प्रोजेक्ट। अब ये उन्हीं के अधिकारों के लिए जो तवा मत्स्य संघ है ये फाइट कर रही है, ठीक है। चलिए अब इसकी फाइट को देखते हैं एक बार। फाइट का मतलब डब्ल्यू डब्ल्यू ई वाला फाइट नहीं, ठीक है। Now originating in Mahadev hills of Chhindwara district, जो तावा नदी है that flows through Betul before joining Narmada in Hoshangabad, ठीक है। तो Tawa basically is a river, right. Tawa नदी, तावा जो है आपकी रिवर है। तो रिवर का ओरिजिनेशन क्या है, ओरिजिनेटिंग पॉइंट क्या है, इसका ओरिजिन भी लिख लेते हैं। What is the origin of the river? Origin क्या है बच्चे? Mahadev hills of Chhindwara district, that is Mahadev hills of Chhindwara district, ठीक है, Mahadev hills of Chhindwara district. इसके बाद ये कहां से फ्लो करती है? It flows through Betul, that is again in MP, and किस नदी को ज्वाइन करती है बच्चों फिर ये? ये ज्वाइन करती है आपको नर्मदा नदी को इन होशंगाबाद, ठीक। चले अब जो तावा डैम था बच्चों, इसकी बिल्डिंग स्टार्ट हुई थी 1958 में और 1978 में इसको बिल्ड करके कंप्लीट किया गया, ठीक है। जो आपका तावा डैम है, तावा नदी के ऊपर जो बना डैम है, इसका कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हुआ था 1958 में, और बच्चों एक कंप्लीट हुआ था 1978 के अंदर, ठीक है। तो 1958 में इसका कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हुआ था और 1978 में तावा डैम कंप्लीट हुआ। Now it submerged large areas of forest and agriculture land. अब जो पानी आउटफ्लो किया, जो पानी इधर उधर बहा, उसने बहुत सारी ऐसी खेती बाड़ी की जमीन और जंगल की जमीन उसको पूरा डुबा दिया। नाउ बेचारे जो डिस्प्लेस पीपल थे, जिनके घर चले गए थे, जिनके घर डूब गए थे, वो जो लेक क्रिएट हुआ था आर्टिफिशियल बच्चों, रिजर्वायर जिसको आप कहते हैं, उसके आसपास आके रहने लगे, right. Apart from their meagre farms found a livelihood in fishing. अब क्या है कि भाई जमीन तो खराब हो चुकी है, एग्रीकल्चर जमीन तो पूरी खराब हो चुकी है, अब बेचारों के पास कुछ ऑप्शन नहीं बचा। अच्छा, मजे की बात क्या है कि जब आप डैम बनता है ना कभी भी, तो डैम बेसिकली हम स्ट्रक्चर को कहते हैं, जो आपका डैम पूरा एरिया है, ठीक है, along with the reservoir. Reservoir एक तरीके का लेक है, एक तरीके का आप कह सकते हैं ताल, हिंदी में कहते हैं तो ताल, English में कहते हैं तो लेक। तो जब आप नदी के फ्लो को रोकते हो ना बेटा, तो क्या होता है, डैम के बैक साइड पे पानी कलेक्ट होना स्टार्ट हो जाता है, पानी जमा हो जाता है, and that forms a reservoir और लेक, ठीक है, और उस पानी को आप मल्टीपल चीजों के लिए यूज करते हो, that is how it goes. अब जब इनकी जमीनें जो थी वो पानी में डूब गई आसपास की, तो ये जो रिजर्वायर बना हुआ था ये इसके पास आके रहने लगे। अब खेती बाड़ी कहाँ से करेंगे, क्योंकि जमीनें तो इनके पास है नहीं ज्यादा, तो अपनी इनकम को सप्लीमेंट करने के लिए इन्होंने फिशिंग करना स्टार्ट कर दिया, यानी मछली पकड़ना स्टार्ट कर दिया, ठीक है, चलो बहुत अच्छा किया। अब 1994 में सरकार ने जो फिशिंग राइट्स थे वो प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर को दे दिए। अब इनकी जिंदगी में क्या आ गया, भूचाल आ गया भाई, ये तो बहुत ही गलत किया सरकार ने। 1994 में government gave fishing rights to private contractors, ठीक, okay, government gave fishing rights to private contractors. अब इन कॉन्ट्रैक्टर्स ने क्या किया कि जो वहां के लोग थे, लोकल लोग, उनको भगा दिया और बाहर से सस्ते दामों पे लेबर लिया है, ठीक है, लेबर मतलब जो आदमी काम करते हैं, ठीक है भाई, वहां के लोगों को ज्यादा पैसे देने पड़े थे, उन्होंने क्या किया, वहां से लोगों को भगा दिया और बाहर से लेबर सोर्स करके ले आए कम कम दिहाड़ी पे, कम दामों पे। अब इससे क्या हुआ, जो कॉन्ट्रैक्टर्स थे they began to threaten the villagers who did not want to leave. जो गांव वाले उस जगह को छोड़ के नहीं जाना चाहते थे उनको ये डराने धमकाने लगे, नहीं जाओगे तो तुम्हारा ऐसा कर देंगे वैसा कर देंगे करके एकदम धमकी देने लगे, ठीक।
By bringing in handlooms. Now, villagers stood united and decided that it was time to set up organization and do something to protect their rights. ठीक है, बहुत सिंपल सी बात है। कॉन्ट्रैक्टर्स ने क्या किया? Number one, drove away villagers, threatened the ones who did not leave. Now villagers ने रिस्पॉन्स दिया कैसे? By forming organization, organization to fight for their rights, to fight for their rights. ठीक है, सो भाई 1994 ने सरकार ने फिशिंग राइट्स दे दिए प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर्स को। प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर्स ने क्या किया, जहां पे विलेजर्स को भगा दिया और बाहर से लेबर आ गए, जो नहीं जा रहे तो उनको डराने धमकाने लगे। तो विलेजर्स ने कहा कि भैया ऐसा ना हो पाएगा, हम तो अपना अधिकार लेके रहेंगे, अब तुम जो करते बना कर लो, हम बनाने जा रहे हैं अपनी संस्था, अपनी ऑर्गेनाइजेशन, और हम फाइट करेंगे हमारे अधिकारों के लिए। ठीक, अब जो न्यूली फॉर्म्ड तवा मत्स्य संघ थी, it organise rallies and chakka jam demanding the right to continue fishing. Very simple. तो भाई जो नया नया जो ऑर्गेनाइजेशन फॉर्म हुआ था इसका नाम था तवा, तावा मत्स्य संघ। ठीक है, तावा नदी, मत्स्य मतलब मछली, और अपने राइट्स को लेकर के ऑर्गेनाइजेशन बनाई, that is called संघ। अब इन्होंने क्या किया, प्रोटेस्ट करना स्टार्ट किया, रैलियां ऑर्गेनाइज करना स्टार्ट की, चक्का जाम मतलब रोड पे ब्लॉक कर दिया ट्रैफिक, जाने ही नहीं देंगे, आप हमारी मांगे पूरी करो नहीं तो भैया जाने ही नहीं देंगे, चक्का जाम करना शुरू कर दिया। अब सरकार के ऊपर प्रेशर तो पड़ेगा, सिंपल सी बात है भाई, सरकार की एसएससी हो रही है, सरकार के बारे में इतनी नेगेटिविटी आएगी बाहर तो सरकार को चुनाव हारने का डर है। हर सरकार को होता है कि भैया चुनाव हार जाएंगे कितना बवाल होगा, तो बड़े लेवल पे आप कोई चीज करोगे तो मीडिया भी तो कवर करेगी, बहुत नॉर्मल है बच्चों, है ना। तो रिस्पॉन्स में जो सरकार थी उन्होंने एक कमेटी बनाई टू असेस द इशू। ठीक है, गवर्नमेंट रिस्पॉन्स क्या है यहाँ पे? गवर्नमेंट रिस्पॉन्स था फॉर्म्ड अ कमेटी। ठीक, नाउ जो कमेटी थी it recommended that fishing right should be granted to villagers. 1996 में मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने डिसाइड किया कि भाई जितने भी लोग जो कि डिस्प्लेस हुए हैं तावा डैम बनने की वजह से, उन सब लोगों को फिशिंग राइट्स दिए जाएँगे। एक पांच साल का लीज एग्रीमेंट साइन हुआ था दो महीने बाद, यानी जनवरी सेकेंड 1997 को, राइट। एंड 33 गांव के जो लोग थे तावा नदी के पास रहने वाले, उन्होंने अपने नए साल की शुरुआत मछली पकड़ के की। तो एक तरीके से इनकी जीत हुई भाई। तो गवर्नमेंट ने क्या कमेटी के रिकमेंडेशंस लिख लेते हैं। कमेटी के रिकमेंडेशंस क्या थे? नंबर वन रिकमेंडेशन था fishing rights, fishing rights to be granted to villagers, है ना। तो 1996 में MP government decided to give the fishing rights and finally आपका जो लीज एग्रीमेंट था that was signed with the villagers. ठीक है, तो बहुत सिंपल सी कहानी थी। क्या कैसे स्टार्ट हुई कि तावा नदी पे एक डैम बनाया गया, डैम के चलते जो आसपास के गांव थे वो डूब गए पानी में सबमर्ज होने के कारण, जिससे बेचारे लोगों की जमीनें चली गई। अब लोगों ने क्या किया, जो वहां पे लेक क्रिएट हो गया था तावा रिजर्वायर, वहां पे आसपास आकर के वो लोग रहने लगे। जो थोड़ी बहुत जमीन थी उस पर वो खेती बाड़ी करने लगे। बाकी अपनी इनकम को इंक्रीज करने के लिए उन्होंने इस रिजर्वायर में, उस लेक के अंदर फिशिंग करना स्टार्ट कर दिया। 1994 में सरकार ने क्या किया, मध्य प्रदेश की फिशिंग के राइट्स एक प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर को दे दिया। अब कॉन्ट्रैक्टर ने क्या किया, गांव वालों को भगा करके वो बाहर से सस्ती लेबर ले आया। इसके रिजल्ट साथ ही साथ जो लोग नहीं जा रहे तो उनको वो डरा धमका के भगाने लगा। लोगों ने सोचा कि एक ऑर्गेनाइजेशन बनाते हैं और तब शुरुआत हुई आपकी तवा मत्स्य संघ की। लोगों ने फाइट किया, रैली की, प्रोटेस्ट किया, चक्का जाम किया। फाइनली सरकार ने कमेटी बनाई जिसको एक काम दिया गया कि आप देखिए कि क्या प्रॉब्लम है। कमेटी ने कहा कि भैया जो लोग हैं उनको फिशिंग राइट्स दे देने चाहिए, उनके अधिकार है, एक तरीके से हम गलत कर रहे हैं। फाइनली सरकार ने 1996 में डिसाइड किया, मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने, कि जितने भी ऐसे लोग जिनके घर बर्बाद हुए हैं डैम बनने की वजह से, उनको इस ताल से मछलियां मारने का, मछलियां जो है फिशिंग करने का पूरा पूरा राइट दिया जाएगा। और उसके बाद पांच साल तक के लिए राइट जो है वो लीज पे दिया गया और एक प्रॉपर एग्रीमेंट साइन हुआ लोगों के बीच में और सरकार के बीच में। और नए साल की शुरुआत 33 गांवों से जो अलग-अलग लोग थे उन्होंने मछली पकड़ के शुरुआत की। तो ये थी भाई तवा मत्स्य संघ की कहानी। चले अब आप मुझे फिलहाल इस कहानी में ये बताइए कि सरकार ने जो फिशिंग राइट्स थे प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर को वो कब इशू किए थे। आपके पास पूरे 40 सेकंड का समय है और इस सेकंड में आपको देना है आंसर। सीधा कमेंट सेक्शन के अंदर आपका समय शुरू होता है अब।
Okay, nice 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 nice, very nice. चले बहुत ही बढ़िया। तो बच्चों ने बड़ा अच्छा अच्छा आंसर दिया है भाई, बहुत बढ़िया बढ़िया आंसर दिया है, वेल डन, मजा नहीं लाइफ आ गया यार, क्या बात है भाई। वाह मोशाय, मछली वाली कहानी मतलब मस्त वाली कहानी चल रही है इधर। अच्छा अभी ये नहीं जानना चाहोगे कि टीएमएस ने और अच्छे अच्छे क्या डिसीजंस लिए? चलिए देखते हैं भाई टीएमएस ने और क्या क्या डिसीजंस लिया। Decisions by TMS, that is तवा, तावा मत्स्य संघ, इट्स तावा राइट, तावा मत्स्य संघ, ठीक है। चलिए पहला नंबर, पहला चीज इन्होंने क्या किया, सेटअप द कोऑपरेटिव। अब कोऑपरेटिव सेटअप करने से क्या हुआ, जब इन्होंने कोऑपरेटिव बना दिया प्रॉपर, तो वो जो कोऑपरेटिव था, जो ऑर्गेनाइजेशन था, वो फार्मर से किसानों पे सही दाम पे मछलियाँ खरीदता था, जिससे उनकी मछलियों जो उन्होंने पकड़ा है उसका एक फेयर प्राइस उनको मिल पाए, right. So that is first and important point, जिसके चलते जो किसान थे, जो मछली पालते थे, मछली का व्यापार करते थे, उनकी इनकम धीरे धीरे बढ़ना स्टार्ट हुई, right. Now second important point, cooperative arrange the transport and sell this in the markets, ठीक है। The transport and fishes in the market. इसके अलावा बच्चों नाउ अब यहाँ पे क्या था, इनको एक अच्छा दाम मिल जाता था, they used to get a good price for the same. Third important point, now they have now begun to earn 3 times more they earned earlier. TMS has also begun giving fish worker loans for repair and buying of nets, ठीक है, loans for repair and buying of fishing nets, है ना। मछली पकड़ने का जो जाल होता है बच्चे, वो भी कई बार यूज के साथ क्या होता है, डैमेज हो जाता है, खराब हो जाता है, तो उसको रिपेयर करवाने के लिए, नया जाल खरीदने के लिए इन्होंने लोन्स भी देने स्टार्ट कर दिए फार्मर्स को। तो अभी फार्मर्स की इनकम जो बेचारे डिस्प्लेस हो चुके थे वो धीरे-धीरे करके बढ़नी स्टार्ट हो रही है, right. So by managing to earn a higher wage as well as preserving the fish in reservoir, टीएमएस हैज शोन that जब लोगों के ऑर्गेनाइजेशन को अधिकार मिलते हैं तो वो बेहतर मैनेजमेंट कर सकते हैं। तो आप ये भी देख सकते हो कि मछलियों की पॉपुलेशन भी कम नहीं हो रही है, रिजर्वायर में फिश पॉपुलेशन भी ठीक से मैनेज है, किसान भी अच्छा कमा रहा है। तो आप कह सकते हो जब लोगों को इस अधिकार को दिया जाए इक्वालिटी बेसिस पे कि आप किसी चीज को मैनेज आउट करिए तो शायद वो बेहतर मैनेज कर पाएंगे, ठीक है। खासकर जब अधिकार उनके जिंदगी से, उनके रोजमर्रा की जिंदगी से जुड़ा हो, उनके रोटी पानी से जुड़ा हो, तो चीजों को बेहतर मैनेज करते हैं। तो टीएमएस ने बहुत अच्छे अच्छे इनिशिएटिव्स लिए। पहला इनिशिएटिव लिया ये कोऑपरेटिव सेटअप किया। कोऑपरेटिव मैंने बताया क्या होता है बच्चे, कुछ लोगों का ग्रुप है जो अपने पैसे इन्वेस्ट करते हैं, किसी बिजनेस को स्टार्ट करते हैं और स्टार्ट करने के साथ साथ जो भी नुकसान है फायदा है आपस में शेयर करके चलते हैं, जिसके चलते जो हमारे किसान थे वो अच्छे दामों पे उनको अपना, अ, मछली बेचने को मिल जाता था। फिर उस मछली को ट्रांसपोर्ट का यूज करके मार्केट तक ले जाना, मार्केट में अच्छे दामों पे बेचना, वो जितना भी पैसा है लोगों के बेटरमेंट के लिए लगाना, साथ ही साथ कुछ मछुआरों को, फिशरमैन को लोन्स देना ताकि अपने नेट्स को प्रिपेयर करा सकें, नए नेट्स खरीद सकें। तो इन सब जगहों से, इन सब तरीकों से बच्चे जो लोगों की इनकम्स थी वो भी आप कह सकते हो थ्री टाइम्स बढ़ गई। मतलब पहले जो कमाते थे उसका थ्री टाइम्स ज्यादा कमाने लगे। So as a result we can say that जो तवा मत्स्य संघ था it went out to be a very successful organisation, right. और जो लोगों के साथ पहले इनइक्वालिटी हो रही थी बच्चों, वो इक्वालिटी कहीं ना कहीं यहाँ पे स्टैब्लिश हो पाई, है ना, है ना मजेदार चीज बच्चों तवा मत्स्य संघ। चलिए अब तवा मत्स्य संघ की कहानी से आगे बढ़ते हुए चलते हैं हमारे अपने भारतीय संविधान के ऊपर, है ना। एनसीईआरटी के पन्नों से आता हुआ आपका भारतीय संविधान। चलिए भाई बात करते हैं भारतीय संविधान की। जितने भी मूवमेंट्स भाई हमारे होते हैं, whenever you talk about any kind of movements, चाहे वो जस्टिस का हो, चाहे वो इंस्पिरेशन का हो, ठीक है। सो बच्चे कोई भी हो, जैसे मूवमेंट्स करने के बहुत तरीके हैं, कई बार लोग पोस्टर्स बनाते हैं, कई बार लोग गाने गाते हैं, कई बार लोग शोज करते हैं, है ना। किसी भी चीज के मूवमेंट का करने का, किसी भी चीज के लिए स्ट्रगल करने का, किसी अधिकार को पाने का तरीका अलग-अलग हो सकता है, लेकिन ऑब्जेक्टिव सेम रहता है। बट इन सारे चीजों की फ्रीडम आपको कहां मिलती है? आपके भारतीय संविधान में। भारतीय संविधान स्टेट करता है you have the right to freedom, जिसके अंदर फ्रीडम ऑफ स्पीच है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, freedom to form peaceful associations है। पीसफुल मतलब शांति प्रिय तरीके से आप किसी चीज को धरना देते हैं, अपनी बात को रखते हैं, प्रोटेस्ट करते हैं, आंदोलन करते हैं, वो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर बिल्कुल जस्टिफाइड है, बिल्कुल वैलिड है, ठीक है। लेकिन हिंसा प्रयोग नहीं करनी है, वो वैलिड नहीं है। आप नॉन वायलेंट तरीके से प्रोटेस्ट करिए, बिल्कुल वैलिड है, आपका राइट है, आपका फंडामेंटल अधिकार है, ठीक है। So as we know that जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है that recognizes equality of all persons, तो जितने भी मूवमेंट एंड स्ट्रगल्स हैं जो कि इक्वालिटी को लेकर के हैं बच्चे, वो सारे के सारे संविधान को, बहुत सिंपल सी बात है, संविधान में दिए गए जो पॉइंट्स है, संविधान में दिए गए जो इक्वालिटी के, अ, स्पेशल जंक्शन है बच्चे, उनको लेकर के ही कहीं ना कहीं आगे बढ़ते हैं, राइट।
So they continuously refer to the Indian Constitution to make their point about equality and justice for all. भारतीय संविधान को आगे रख के बात करना ही जरूरी है। इसका रीजन यही है कि भाई संविधान वो डॉक्यूमेंट है, वो ऑफिशियल रूल बुक है जो सरकार पे भी लागू होती है, सरकार की पावर्स को भी लिमिट करती है। और उसी संविधान ने हमको अधिकार दिया है कि कहीं भी अगर इनइक्वालिटी हो रही हो तो उसके अगेंस्ट आप लड़ाई करिए। लड़ाई से मेरा मतलब ये नहीं कि राइफल उठा करके गन उठा के मारना शुरू कर दीजिए, नहीं, शांति प्रिय आंदोलन करिए, शांति प्रिय प्रोटेस्ट करिए, एसोसिएशन बनाइए, ऑर्गेनाइजेशन बनाइए, लीगल तरीके से लड़ाई करिए, कोर्ट के पास जाइए, आपके साथ कुछ गलत हो रहा है तो। ये सारी चीजों की फ्रीडम हमारा संविधान, भारतीय संविधान हर एक हिंदुस्तानी को देता है, राइट। चले अब जैसे फिश वर्कर्स थे हमारे तावा मत्स्य संघ के अंदर, they hope that the provisions of constitutions will become a reality through their participation in this movement. तो जब उन्होंने इस मूवमेंट में पार्टिसिपेट किया तो उनको बहुत क्लियरली पता था कि भाई जो हमारे संविधान के अंदर चीजें दी हैं वो कहीं ना कहीं रियलिटी बनेगी, है कि नहीं? बहुत ही नॉर्मल है। एंड बच्चे आप देखिए बनी भी, जब उन्होंने ऑर्गेनाइजेशन फॉर्म किया, किसी ने ये तो नहीं कहा कि आपका ऑर्गेनाइजेशन इलीगल है, नहीं, उन्होंने पीसफुल प्रोटेस्ट किया, पीसफुल तरीके से, लीगल तरीके से उन्होंने आंदोलन किए, चक्का जाम किया, रैलियां निकाली, प्रोटेस्ट किया, नारे लगाए और सरकार को सुननी पड़ी, माननी पड़ी। तो भाई अगर कॉन्स्टिट्यूशनल पावर नहीं होती, संविधान में नहीं दिया होता, तो फिर कैसे कर पाते? संविधान ही मेंशन करता है ना, तो उन्होंने भी संविधान को रखा, बोला कि हमारा अधिकार है, और देखो वर्कआउट किया, है कि नहीं? तो by constituently referring constitution as living document, हम कहते हैं कि संविधान जो है हमारा वो एक लिविंग डॉक्यूमेंट है। इसका मतलब क्या है भाई हमारा? That means it has a real meaning in our lives, है ना, हमारे जीवन के अंदर इसका कोई महत्व है। It has real meaning in our lives. अगर आपको पीने का साफ पानी नहीं मिलता सरकार द्वारा, सरकार नहीं प्रोवाइड कर पाती, और उसके चलते अगर आप किसी मुश्किल में पड़ते हैं तो बेटा वो भी आपके राइट टू लाइफ को कहीं ना कहीं वायलेट कर रहा है। एक ऐसा केस हुआ था, मुझे एग्जैक्टली केस का नाम नहीं याद आ रहा है इस टाइम पे, आएगा मैं जरूर से याद करके बताऊंगा आपको, जहां पे एक इंसान की जिंदगी खतरे में आ गई थी जस्ट बिकॉज उसको proper safe and clean drinking water नहीं मिल रहा था, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट ने रोल आउट किया था उस चीज को कि भाई ये भी जिंदगी जीने के लिए बहुत जरूरी है, और जो हमारी अथॉरिटी है उन्होंने, जो सरकार रिस्पॉन्सिबल है, उन्होंने एक इंसान की जिंदगी के साथ खिलवाड़ किया है, राइट टू लाइफ को वायलेट किया है ना। तो अगर संविधान में लिखे राइट टू लाइफ का कोई वैल्यू नहीं होता हमारे जीवन के अंदर, तो क्या हम कहते कि भैया संविधान का कोई वैल्यू है क्या, ये लिविंग डॉक्यूमेंट है? बच्चे लिविंग डॉक्यूमेंट इसीलिए है क्योंकि इसमें जो लिखी गई बातें हैं वो रियल लाइफ में अप्लाई होती हैं। आपके पास एक बड़ा खूबसूरत सा राइट है, ठीक है, फंडामेंटल राइट है, आपके फंडामेंटल राइट्स में ही दिया गया कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज का राइट। अगर आपका कोई भी फंडामेंटल राइट वायलेट होता है, आप सरकार के पास जा सकते हैं, आप सुप्रीम कोर्ट के पास जा सकते हैं, वहां पे अपनी अपील फाइल कर सकते हैं कि इस पर्टिकुलर फंडामेंटल राइट का वायलेशन हुआ है मेरे, और आपकी अपील को सुना जाएगा, आपका केस सुना जाएगा भाई। You have the full freedom to do that. तो बच्चे अलग अलग तरीके हमको अलग अलग तरीके की चीजें हमारे संविधान ने हमें दी हुई हैं, और कहीं ना कहीं बच्चों ये जो संविधान है हमारा एक लिविंग डॉक्यूमेंट है, क्योंकि इसमें लिखी हर एक चीज हमारी रियल लाइफ में कहीं ना कहीं अप्लाई होती है, है ना। चलिए, so in a democracy there are always communities and individuals जो कि आइडिया ऑफ डेमोक्रेसी को हमेशा एक्सपांड करने का ट्राई करते हैं एंड मल्टीपल तरीके से इक्वालिटी को रिकॉग्नाइज करने का भी ट्राई करते हैं। मल्टीपल तरीके से वो चाहते हैं कि इक्वालिटी हर एक फॉर्म में, हर एक फॉर्म में स्टैब्लिश हो। लेकिन बच्चे भारत एक बहुत बड़ा देश है और इस बड़े देश की बड़ी जनता को अवेयर होना बहुत जरूरी है। हम कई बार कहते हैं यार सरकार ये नहीं करती, सरकार वो नहीं करती, सरकार ने ये नहीं किया, सरकार ने वो नहीं किया, लेकिन सबसे पहला सवाल है कि क्या आप अपने अधिकार से वाकिफ हैं? क्या अपने अधिकारों को आप जानते हैं? क्या आप अपने आर्टिकल्स को जानते हैं? क्या जो आपको कॉन्स्टिट्यूशन ने पावर दी हुई है क्या आप उसको जानते हैं? नहीं। हम बहुत बार, चाहे वो कोई भी सरकार हो, हम बहुत बार ऐसा करते हैं कि यार सरकार इक्वालिटी नहीं कर रही, सरकार ये नहीं कर रही, सरकार वो नहीं कर रही। तो बेटा आप कितने इन्फॉर्म्ड हो? अगर आपके साथ कुछ गलत हो रहा है तो आपको पता है कि उसको काउंटर कैसे करना है। देखो बहुत सिंपल सी बात है, संविधान बनाया गया है, रूल्स बनाए गए हैं, लोगों को अप्लाई किया गया उस रूल्स को, बट कहीं ना कहीं हर एक सिस्टम के अंदर, हर एक सरकार के अंदर कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अपने फायदे की बात सोचते हैं और कई बार अपने फायदे के चक्कर में आपके साथ हो सकता है गलत कर देते हो, या आपको ऐसा फील होता हो कि आपके साथ इक्वालिटी नहीं हो रही, आपके साथ भेदभाव हो रहा है। तो बेटा उस भेदभाव को काटने के लिए भी संविधान के अंदर एक डॉक्यूमेंट है। संविधान के अंदर बताया गया है कि अगर आपके साथ ये वायलेशन होता है तो आपको क्या करना है। तो क्या आपने इसको किया? नहीं, क्योंकि आपको पता ही नहीं है। तो जरूरत इस बात की भी है कि एक स-, एक डेमोक्रेसी के अंदर आप कितने अवेयर सिटीजन हैं, आप कितने अवेयर नागरिक हैं, कितने अपने अधिकारों के बारे में जानते हैं, किन राइट्स के बारे में आप जानते हैं। जब आप पॉलिटिकल साइंस की बात करते हैं ना, कभी-कभी जिंदगी में हमको लगता है यार क्या फालतू सब्जेक्ट है पॉलिटिकल साइंस, है ना, क्यों ही पढ़ना चाहिए बेटा। बट लाइफ का एक आपको जीवन का सत्य बताता हूं, बहुत ही इंपॉर्टेंट, कि कल को बेटा अगर कहीं तुम किसी, किसी, किसी चीज में फंसते हो और अगर आपको अपना राइट पता है तो यही पॉलिटिकल साइंस की बातें आपको बहुत काम आएंगी अपने बारे में, अपने हक के लिए लड़ने के बारे में, है ना। जैसे फॉर एग्जाम्पल कई बार आपको पता होना चाहिए कि एक छोटा सा एक, एक एग्जाम्पल देता हूं आपको। अगर आप कोई सामान खरीद रहे हो और आपको लगता है आपके साथ चीटिंग हुई है, है ना, मतलब ऐसा कुछ हुआ है कि आपके साथ सही नहीं हुआ है, आपको पता है बच्चा आप कंज्यूमर काउंसिल के अंदर अपना केस फाइल कर सकते हो, अपनी कंप्लेंट फाइल कर सकते हो। लोगों को लगता है कुछ नहीं होता, नहीं बेटा ऐसा नहीं होता है। दे रिस्पॉन्ड यू बैक, वो आपसे पूछेंगे, आप डिस्क्राइब करिए और एक्शन भी लिया जाता है जो डिफॉल्टर होता है उसका अगेंस्ट। बट समस्या इस बात की क्या आप कितना अवेयर हो। आपको ऑनलाइन आपके साथ कोई फ्रॉड होता है, आप साइबर क्राइम में उसका एप्लीकेशन डाल सकते हैं, बट दिक्कत ये कि लोग डालते नहीं है। क्या हो सकता है क्या नहीं होगा, बिल्कुल होगा।
आप डालिए तो सही एक बार, थोड़ा स्ट्रगल करना पड़ सकता है, थोड़ी भागदौड़ करनी पड़ सकती है, लेकिन उस भागदौड़ का रिजल्ट आपको जरूर से मिलेगा। तो बच्चे पहली बात है कि हम कितना इन्फॉर्म होते हैं, कितना अवेयर होते हैं, फिर कहीं ना कहीं सारी इक्वालिटी की चीजें मैटर करती हैं और इक्वालिटी आएगी आएगी तब जब हर एक बंदा, हर एक पर्सन इस चीज के लिए स्ट्रगल करेगा, फाइट करेगा, अवेयर बनेगा, इन्फॉर्म बनेगा, है ना। और ऐसे बहुत सारे स्ट्रगल्स हैं जो पूरे दुनिया में हुए हैं अलग अलग इक्वालिटी को लेवल अप करने के लिए, अलग इक्वालिटी के लिए। जैसे ब्लैक राइट्स मूवमेंट हुआ था यूएस के अंदर, जिसमें बच्चों जो हमारे ऐसे लोग थे जिनका डार्क कम्प्लेक्शन था, कलर्ड पीपल थे, उन्होंने अपने, अपने, अपने अधिकारों के लिए लड़ाई की थी। ऐसे दुनिया में कितने सारे मूवमेंट्स हुए हैं। अगर हम बात करें जिम्बाब्वे के अंदर, हम बात करें जिम्बाब्वे के अंदर भी ऐसे मूवमेंट्स हुए हैं बच्चों। साउथ अफ्रीका में मूवमेंट्स हुए हैं जहाँ पे अपार्थीड जो कल्चर था, अपार्थीड जो ब्लैक लोगों के अगेंस्ट वहां पे इनइक्वालिटी की जाती थी, उसके अगेंस्ट लड़ा है नेल्सन मंडेला ने। तो आप ये हिस्ट्री दिखाती है कि जब आप स्ट्रगल करते हो, आप एफर्ट करते हो, आप फाइट करते हो, तो हमेशा आपको रिजल्ट मिलते हैं यार। सब समस्या इस बात की है कि क्या आप एफर्ट लगाते हो। आप अगर एफर्ट लगाने से पहले हार मान जाते हो तो यार किसी चीज का रिजल्ट नहीं आता, ये फैक्ट है, ठीक है। आप एफर्ट लगा के अगर हारे हो तो दुख होना ही नहीं चाहिए आपको। अगर आपने एफर्ट ही नहीं लगाया यार तो दुख की बात है। तो एफर्ट बहुत मैटर करता है, स्ट्रगल बहुत मैटर करता है, और इस स्ट्रगल का रिजल्ट कहीं ना कहीं आता है। आप तवा मत से संग से सीख सकते हैं। सरकार के अगेंस्ट जाना, प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर्स के अगेंस्ट जाना कोई छोटी चीज नहीं है, बट ये लोग एकजुट होके गए यार। अगर इन्होंने सोच लिया होता कुछ नहीं हो सकता, कुछ भी नहीं होगा, जिंदगी खत्म हो गई, तो क्या ये वो अचीव कर पाते जिन्होंने इन्होंने आज अचीव किया? नहीं कर पाते। It all starts with one single effort, चाहे वो आज हो, चाहे आज से दस दिन बाद हो, चाहे आज से बीस दिन बाद हो। जिस दिन ये छोटे से एफर्ट्स स्टार्ट हो गए, ये छोटे छोटे एफर्ट्स आपको बहुत दूर लेके जाने वाले हैं, है ना। चलिए फिलहाल बहुत दूर चलते चलते मैं भी बहुत दूर आ चुका हूं, यानी कि इस चैप्टर के एंड पे। खूबसूरत सा चैप्टर था, ब्यूटीफुल चैप्टर था, एंड बड़ा मजा आया यार आप लोगों के साथ बात करके। तो आज मेरा आपसे यही एक सवाल है कि what are the two things that you can do to bring, चलो सवाल चेंज करते हैं, इसको थोड़ा और इंटरेस्टिंग बताते हैं। मेरे को दो बातें ऐसी बताओ जो आपको लगता है कि आपकी क्लास के अंदर इक्वल नहीं है, दैट मीन्स आपको फील होता है कि यार यहाँ पे इक्वालिटी मिसिंग है। कोई ऐसे दो इंस्टेंसेस, कोई ऐसी दो चीजें आपके स्कूल से, आपकी क्लास से, जहां पे आपको ऐसा लगता है कि सर यहाँ पे इक्वालिटी मिसिंग है, ये इक्वालिटी नहीं हो रही है हमारे साथ यहाँ पे, ठीक है, और क्या किया जा सकता है उन दो चीजों को इक्वालिटी में कन्वर्ट करने के लिए। तो यही आपका आज इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। सोचो, दिमाग लगाओ और कमेंट सेक्शन पे आंसर करो, क्योंकि तुम्हारे आंसर्स का मुझे बेसब्री से इंतजार रहता है। तो कोई ऐसी दो चीजें जो आपके आसपास से हो, या आपके स्कूल से हो, या आपके क्लासरूम से हो, या आपके ट्यूशन से हो, या कहीं से भी हो, राइट। कोई भी ऐसी दो चीजें जो आपको लगता है इक्वल नहीं है और उनको इक्वल करने के लिए क्या किया जा सकता है, यही सवाल के साथ आज मैं आपसे लेता हूं यानी कि थोड़ी सी विदा, यानी कि अड्यू, यानी कि गुड बाय तो नहीं, बट स्मॉल स्मॉल वाला बाय, ठीक है। तो मैं मिलूंगा आपसे बच्चे अगले प्यारे से वीडियो में। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, खुश रहिए एंड अमेजिंग रहिए। Stay tuned with PW। Bye bye.